paleva buai kya hai, सूखा बुआई क्या है, पलेवा बुआई के क्या फ़ायदे हैं, सूखा बुआई से के मुकाबले क्या फ़ायदे हैं, इस वीडियो हम जानेंगे। साथियों, कई सारे क्वेश्चन आते हैं, कई सारे किसान भाई पूछते हैं कि पलेवा बुआई कैसे करते हैं, क्या अंतर पड़ता है हमारे बिजाई में, हमारे बिजाई के बाद जो बीज हम डालें उसके अंकुरण में, उसके वृद्धि में, उसमें बढ़वार में क्या अंतर दिखाई पड़ता है। इस वीडियो हम संपूर्ण चर्चा करने वाले हैं। पलेवा बुआई के रिलेटेड कोई भी डाउट आपके मन पर अब नहीं रह पाएगा। साथियों, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। paleva buai kya hai उसमें अंतर आपको साफ-साफ वीडियो में दिख रहा होगा। चलिए हम बताना शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सूखा बिजाई क्या होता है। तो सूखा बुआई वह है जब खेत आपका सूखा हो, उसमें पानी न दिया गया हो, आप जुताई करके और उसकी बुआई कर दें, वह सूखा बुआई है। दूसरा, पलेवा बुआई क्या होता है। पलेवा बुआई है जब खेत खाली हो, उस पर आप पानी दे दें। वीडियो में आप साफ देख रहे होंगे कि पानी दे दिया गया है। उसके बाद जो अभी आप खरपतवार देख रहे हैं यह पूरा उग करके बाहर आ गया है। जितने भी खरपतवार हैं पूरा उग करके बाहर आ गए हैं। वीडियो में आप साफ देख रहे हैं कि एक तरफ सूखा है खेत, एक तरफ पानी दे दिया गया है, एक तरफ पूरा घास जम गया है और एक तरफ नहीं जमा है। तो आप यहाँ एक फायदा देख सकते हैं कि जहाँ सूखा था वहाँ घास तो नहीं जमा, लेकिन जहाँ आपने पलेवा कर दिया है वहाँ पूरे खरपतवार उग करके निकल आए हैं। अब अगर आप बुआई करेंगे तो जो भी खरपतवार है वह फिर से आप जब जुताई करेंगे बुआई के लिए तो पूरे खरपतवार नष्ट हो गए। इस हिसाब से पूरे खरपतवार आपके नष्ट हो गए। अब आप बुआई करेंगे, उस नमी में आपके बीज का अंकुरण हो जाएगा और आपको पहला पानी लेट समय पर देना पड़ेगा, मतलब पानी की बचत हुआ। दूसरा, खरपतवार नियंत्रण हो गया, यह आपके फायदे हैं। तीसरा, जो भी पौधे निकलेंगे स्वस्थ निकलेंगे, ये बात भी आप ध्यान रखें। और चौथा यह है कि निराई गुड़ाई में ज़्यादा समस्या नहीं जाएगा, खरपतवार नियंत्रण में समस्या नहीं जाएगा। आप देख पा रहे हैं पूरा खरपतवार उग गया है, जैसे जुताई करेंगे सब नष्ट हो जाएंगे। साथियों, पलेवा बुआई के यही फायदे हैं जो कि बहुत ही अच्छे फायदे हैं। साथियों, आशा करता हूं पलेवा बुआई के संबंधित आपको हर एक चीज़ की जानकारी हो गई होगी, कैसे बुआई करना है, क्या फायदे हैं और क्या हमारे असर देखने को मिलता है। साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, share करें, चैनल पर नए हो तो subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।